स्वागत है आपका फिर से एक बार और Padhre Online Classes में। कैसे आप सभी? I hope आप प्रैक्टिस कर रहे होंगे एग्रीकल्चर के क्वेश्चंस की। तो जितने भी लोग ऑनलाइन हैं जल्दी जल्दी वीडियो को आगे शेयर कीजिए और लाइक कीजिए वीडियो को। हम स्टार्ट करते हैं उसके बाद क्वेश्चनिंग से। चलिए वीडियो को जल्दी जल्दी शेयर कीजिए, ठीक है, लाइक कीजिए। हम स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चन से। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, a short duration crop in between two main seasonal crops is termed as. दो जो मेन सीजन की क्रॉप है, ठीक है, क्या पूछा है क्वेश्चन में कि दो मेन सीजन की जो क्रॉप है उनके बीच में एक शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप जो हम ग्रो करते हैं उसको क्या कहा जाता है। तो जितने भी लोग ऑनलाइन हैं जल्दी जल्दी क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Sunil, good evening ma'am, good evening. चलिए जल्दी जल्दी ऑनलाइन आ जाइए सभी और शेयर कीजिए अपने सभी फ्रेंड्स को, जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं जो एग्रीकल्चर की प्रिपरेशन कर रहे हैं और ठीक है उनको शेयर कीजिए और आप भी वीडियो को लाइक कीजिए, ठीक है। उसके अलावा जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी जल्दी इसको सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे प्रेस कीजिए ताकि जब भी वीडियो आए, ठीक है, आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए बताइए सुनील, आंसर क्या बताया आपने? इंटरक्रॉप। बाकी जितने भी ऑनलाइन है जल्दी जल्दी इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। क्वेश्चन क्या पूछा है? A short duration crop in between two main seasonal crops. Main season की जो दो क्रॉप्स हैं उनके बीच में एक ऐसी क्रॉप जो शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए ग्रो की जाती है उनको क्या कहते हैं? ऑप्शन है cash crop, second one is B, B क्या है intercrop, third is companion crop and the fourth one is catch crop. तो स्पाई आर की एक ए बोला है इन्होंने, Ravi Verma C, Kashish Deshwal B, Sahil Verma hello ma'am, hello Sahil. चलो जल्दी जल्दी बताइए इसका आंसर क्या आएगा। अभी मिक्स ऑप्शन आ रहे हैं, बाकी जितने भी लोग ऑनलाइन हैं जल्दी जल्दी इसका आंसर दीजिए, क्या आएगा इसका answer? Cash crop, intercrop, companion crop या फिर कैच क्रॉप, इन चारों में से क्या ऑप्शन आएगा इसका आंसर? इसका आंसर आएगा कैच क्रॉप, ठीक है। कैच क्रॉप कौन सी क्रॉप होती है? जब हमने मेन सीजन की क्रॉप ग्रो की है। मेन सीजन हमारे कौन से होते हैं? मनदीप सर की क्लास थी मैम। प्लांट पैथोलॉजी से कैसे क्वेश्चन आते हैं? साहिल वर्मा, देखिए प्लांट पैथोलॉजी से ज़्यादा कुछ क्वेश्चन नहीं आते। क्वेश्चन आएंगे तो एक दो कुछ मेन क्रॉप है या फिर मेन कोई फ्रूट क्रॉप है या फील्ड क्रॉप है, उनकी कुछ एक डिजीज़ पूछ लेंगे कि पर्टिकुलर डिजीज़ कौन से क्रॉप में आती है। इस टाइप से क्वेश्चन आ सकते हैं, ज़्यादा डीपली क्वेश्चन नहीं आएंगे। Govardhan Sharma hello ma'am, hello. Ankit Kaliramna B, Kiran Devi good evening ma'am, good evening. Ankit Kaliramna B, okay. Govardhan Sharma आपने बताया डी। देखिए सबसे पहले मैंने पूछा कि दो मेन सीजन क्रॉप के बीच में जो क्रॉप ग्रो की जाती है उसको क्या कहा जाता है। सबसे पहले ये बताइए अपने मेन सीजन कौन-कौन से होते हैं। जैसा कि अपने को पता है मेन सीजन अपने होते हैं Rabi season and kharif season. तो इन दोनों सीजन के बीच की जो क्रॉप पूछी है वो उसका नाम हमें बताना है। तो वो कौन सा सीजन होता है? जायद सीजन। तो इन दोनों के मतलब मेन सीजन्स के बीच में एक ऐसा टाइम आएगा जिसमें हम कोई शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप ग्रो कर सकते हैं, ठीक है। मैम 60% होने ज़रूरी है क्या? देखिए इसका नोटिफिकेशन के बारे में सर वीडियो बना चुके हैं, ठीक है, एक बार आप उसमें फिर से देख लीजिए। ये Govardhan ma'am when VLD entrance exam class is live, ये आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। उसके अलावा आपको कॉन्टैक्ट नंबर दे रखा है, आप फ़ोन करके पूछ सकते हैं सभी क्लास के लिए। किरण देवी डी। हाँ जी, तो क्वेश्चन क्या है हमारा कि जो दो मेन सीजन है उसके बीच में हम क्या करेंगे, कोई एक शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप ग्रो कर लेंगे, उसको नाम दिया जाता है कैच क्रॉप। तो जिन्होंने भी ए आंसर दिया, ए ऑप्शन हमारा क्या है, कैश क्रॉप। कैश क्रॉप ऐसी क्रॉप होती है जो हम क्या करते हैं, फील्ड में ग्रो करते हैं और उसको अपने हाउस पर्पज़ के लिए ना रख के उसको क्या करेंगे, डायरेक्ट सेल कर देंगे, ठीक है। तो वो होती है कैश क्रॉप। इंटरक्रॉप क्या होती है, जिन्होंने इंटरक्रॉप बोला था, इंटरक्रॉप का मीनिंग होता है कि दो क्रॉप ग्रो कर रखी है और क्रॉप के साथ के अंदर मेन क्रॉप है उसके साथ हम कोई क्रॉप ग्रो कर रहे हैं, सीजन सेम होगा, वो होती है इंटरक्रॉप, ठीक है। कंपेनियन क्रॉप भी वही होती है जो साथ में हो और उसको कॉम्प्लीमेंट करे। लेकिन यहाँ क्वेश्चन में ये पूछा था कि मेन क्रॉप्स, मेन सीजन की बात हुई थी, मेन क्रॉप की बात नहीं हुई थी, मेन सीजनल क्रॉप, ठीक है। तो मेन सीजन ये हो गया ना हमारे, तो इन दोनों के बीच में आ जाएगा जायद, ठीक है। साहिल वर्मा मैम हर्बिसाइड कितनी आती है? देखिए वीड के काफ़ी सारे क्वेश्चन आते हैं, वीड साइज काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है, किसी भी पर्टिकुलर क्रॉप का आपसे वीड पूछ लेंगे या फिर कोई हर्बिसाइड आ गया कि पर्टिकुलर हर्बिसाइड किस में यूज़ करते हैं, ठीक है, ओके, ठीक है, इसका आंसर आ जाएगा कैच क्रॉप। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which is the leading state in production of groundnut. देखिए जितने भी लोग ऑनलाइन हैं प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जितना आप वीडियो को शेयर करेंगे उतनी ही पॉसिबिलिटी है कि वीडियोस आपकी लाइव आए, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं कि लाइव वीडियोस आए, आपकी अच्छी प्रिपरेशन कॉन्टीन्यूसली होती रहे और क्वेश्चन आप प्रैक्टिस कर सको, तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए, ठीक है, और लाइक भी कीजिए वीडियो को। तो क्वेश्चन क्या है, which is the leading state in the production of groundnut. इनमें से ग्राउंडनट की लीडिंग स्टेट क्या है, मतलब ग्राउंडनट की प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा इंडिया में कौन सी स्टेट में होती है? Option is first is UP, मतलब Uttar Pradesh, second is Rajasthan, third one is Haryana, fourth one is Gujarat, ठीक है। इसका आंसर दीजिए Ankit Kaliramna D, Rajesh Kumar C, Amisha Punia D, C D O K, आपके मिक्स ऑप्शन आ रहे हैं, C D, the gamer D, Sunil A, spy R की सी, देसी दुनिया डी। चलिए बताइए इसका आंसर क्या आएगा, जितने जिन्होंने नहीं बताया अभी तक बताइए क्या आंसर आएगा इसका। ग्राउंडनट की प्रोडक्शन में लीडिंग स्टेट कौन सी है? तो इसका आंसर जिन्होंने डी, डी दिया है उनका आंसर एकदम ठीक है, ठीक है। तो गुजरात क्या है, लीडिंग स्टेट है ग्राउंडनट की प्रोडक्शन में, सबसे ज़्यादा ग्राउंडनट की प्रोडक्शन कहाँ होती है?
गुजरात में, ठीक है। तो अगर इस टाइप के क्वेश्चन आपके आते हैं लीडिंग स्टेट, तो कुछ जो इंपॉर्टेंट क्रॉप्स है ना उनके आ सकते हैं कि पर्टिकुलर क्रॉप की लीडिंग स्टेट, मतलब कौन सी स्टेट में पर्टिकुलर क्रॉप की प्रोडक्शन ज़्यादा होती है। तो यहाँ हमसे किसका पूछा था? ग्राउंडनट का, तो उसका आंसर क्या आ जाएगा? गुजरात, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अधसाली शुगर केन प्लांटेड इन, बताइए इसका आंसर। शुगर केन की कुछ कैटेगरीज होती है, ठीक है, एक साली शुगर केन या फिर अधसाली। शुगर केन क्या होता है? गन्ना। तो जो अधसाली शुगर केन होती है वो कौन से मंथ में प्लांट की जाती है? ऑप्शन ए है हमारा June July, option B is December Jan, C is Feb March and D is none of these. बताइए इसका आंसर क्या आएगा। क्वेश्चन में ये पूछा है कि जो अधसाली टाइप की शुगर केन है उसका प्लांटिंग टाइम क्या है, कौन से मंथ में वो प्लांट की जाती है। चलिए जल्दी जल्दी आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का, ठीक है। आपका पार्टिसिपेशन जितना होगा उतना ही आपकी प्रैक्टिस के लिए बहुत अच्छा है ये, और एग्जाम में आपको क्वेश्चन खुद ही क्लियर हो जाएंगे अगर आपने पार्टिसिपेट किया होगा तो इसमें, ठीक है। बताइए जल्दी जल्दी क्या बोला है आप सबने? A, okay, Rajesh Kumar A, Sunil A, Amisha Punia A, Gamale A, ठीक है। आप सभी जो बता रहे हैं जून जुलाई इसका आंसर आएगा, ठीक है। तो अधसाली जो शुगर केन होती है वो जून जुलाई में प्लांट की जाती है। और अगर हम बात करें एक साली शुगर केन की, तो एक साली जो शुगर केन होती है वो जैन फैब में प्लांट की जाती है। तो आपको जितनी भी आप क्रॉप्स पढ़ते हैं आपको प्लांट टाइम, प्लांटिंग टाइम पता होना चाहिए। वैसे तो जनरल होता है कि जो रबी क्रॉप्स होगी वो हमारी कब होगी, अक्टूबर नवंबर में उसकी सोइंग हो जाएगी, और जो हमारी खरीफ की क्रॉप होगी उनकी जून जुलाई में हो जाएगी। लेकिन कुछ एक क्रॉप्स है जो हमारी अलग टाइम में जिसकी प्लांटिंग या सोइंग होती है वो आपको याद रखने हैं, ठीक है। गामाले जांगड़ा गुरी, ओके, गोवर्धन शर्मा बी, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन इसका क्या आएगा, इसका आंसर, इसका आंसर आएगा ऑप्शन ए, मतलब जून जुलाई। आप वीडियो को शेयर करते रहिए, ठीक है। जितने भी लोग ऑनलाइन हैं वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, 50 लाइक्स कम से कम वीडियो के होने चाहिए। और अपने फ्रेंड्स को और जितने भी आपके क्लासमेट्स हैं जो आप प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको शेयर कर दीजिए जल्दी से वीडियो को। और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से जल्दी इसको सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। Okay, mode of pollination in maize is, इसमें क्या पूछा है कि मेज में किस टाइप की पोलिनेशन होती है, ठीक है। पोलिनेशन क्या होता है? पोलिनेशन होता है transfer of pollen grain from anther to stigma. तो एंथर से स्टिग्मा तक जो पोलन ग्रेन ट्रांसफर होता है that process is known as, उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है पोलिनेशन। तो हमें एक क्रॉप दे दी गई है, कौन सी? मेज यानी मक्का। और पूछा क्या गया है कि मक्का में जो पोलिनेशन होती है वो कौन से मेथड से होती है। ऑप्शन क्या है? सेल्फ पोलिनेशन, ऑप्शन बी है vegetative propagation, third one is cross pollination, D option is none of the above. Spy R की ए, गामा आले मैम पेपर की डेट आ गई क्या? नहीं, अभी तक एग्जाम की डेट नहीं आई है, लेकिन विद इन अक्टूबर आपका एग्जाम हो जाएगा।
बस आप अपनी प्रिपरेशन पे ध्यान रखिए, आपको अच्छे से अच्छे प्रिपरेशन करनी है, ठीक है। क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहिए अपने। Dharmveer Kumar C ma'am, Sunil, Sunil B, Gamale C, Kashish Deshwal C, Amisha Punia C, spy की किरण देवी सी। ओके भाई, आप सभी आंसर दे रहे हैं सी, तो सी ही होगा इसका आंसर, ठीक है। इसका आंसर क्या आएगा? सी। ये तो आपने बता दिया कि मेज़ के अंदर क्रॉस पोलिनेशन होती है, लेकिन मैं आपको दो ऑप्शन देती हूँ। मेज़ के अंदर सबसे पहले दो पार्ट होते हैं ना पोलिनेशन, कैसे मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं, एक फ्लावर में एक प्लांट में, ठीक है। तो इसके अंदर सबसे पहले इसमें जो मेल पार्ट होता है उसको क्या बोलते हैं? टेसल, और जो फीमेल पार्ट होता है उसको क्या बोलते हैं? सिल्क, ठीक है। इन दोनों में से सबसे पहले कौन सा मैच्योर होता है, बताइए जल्दी से, बताइए कौन सा सबसे पहले मैच्योर होता है इसमें, सिल्क या टेसल? लेकिन आपके क्वेश्चन इसी से आएगा रिलेटेड, एक आधी क्रॉप्स के पूछ लेंगे, जैसे राइस और वीट का आपको ध्यान रखना है, ये हमारी मेन क्रॉप है, इन दोनों में ही हमारी सेल्फ पोलिनेशन होती है। उसके अलावा अगर हम बात करते हैं पर्ल मिलेट की या फिर मेज़ की, इन दोनों में क्या मिलता है? इन दोनों में मिलता है क्रॉस पोलिनेशन, ठीक है। अब मैंने ये पूछा कि इसके अंदर कैसी सिचुएशन मिलेगी, मेल पार्ट पहले मैच्योर होगा या फीमेल पार्ट? अगर मेल पार्ट पहले मैच्योर होता है उसको बोलते हैं प्रोटोएंड्री, ठीक है, क्या बोलते हैं? प्रोटोएंड्री। और अगर फीमेल पार्ट पहले मैच्योर होता है उसको बोलते हैं प्रोटोगाइनी। बताइए इसका आंसर क्या आएगा? गामा वाले मेल पार्ट टेसल, ठीक है, जिन्होंने भी ए बोला है, सॉरी टेसल बोला है वो एकदम ठीक है। पर्ल मिलेट के अंदर प्रोटोएंड्री सिचुएशन मिलती है, ये आप ध्यान रखिएगा। सॉरी, अ, मेज के अंदर प्रोटोएंड्री सिचुएशन मिलती है, मेल पार्ट यानी कि टेसल पहले मैच्योर होता है फीमेल से, यानी सिल्क से, इसी वजह से इसमें क्रॉस पोलिनेशन मिलता है। लेकिन अगर हम बात करते हैं किसकी, अगर हम बात करते हैं पर्ल मिलेट की, तो उसमें मिलती है प्रोटोगाइनस कंडीशन, यानी उसके अंदर जो फीमेल पार्ट होता है वो पहले मैच्योर होता है। ओके, जिन्होंने भी बताया है मेल पार्ट टेसल, एकदम ठीक है आपका आंसर। तो मेज के अंदर कौन सी कंडीशन मिलती है, प्रोटोएंड्री या प्रोटोगाइनी? तो इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर आ जाएगा प्रोटोगाइनी। और वहीं अगर हमसे पूछा जाए पर्ल मिलेट, तो उसका आंसर आ जाएगा क्या? प्रोटोगाइनी। और इसका यहाँ लिख देती हूँ मैं एक बार, जो मेज है उसमें है प्रोटोएंड्री, ठीक है, और जो पर्ल मिलेट है उसके अंदर क्या आएगा, उसमें आएगा प्रोटोगाइनी, ये आप ध्यान रखिएगा, ठीक है, पर्ल मिलेट में प्रोटोगाइनी, ठीक है आपका आंसर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है muriate of potash is, muriate of potash का फॉर्मूला क्या है, ऑप्शन में क्या है? First is potassium sulphate that is K two S O four, B option है के सी एल मतलब पोटेशियम क्लोराइड, थर्ड है के एन ओ थ्री मतलब पोटेशियम नाइट्रेट, और नेक्स्ट है K two H P O four, ठीक है, यानी पोटेशियम क्या होगा ये? पोटेशियम हाइड्रोफॉस्फेट। तो ये बताइए हम, हमें सबसे पहले पूछा क्या है, म्यूरेट ऑफ पोटैश का फॉर्मूला क्या है? म्यूरेट ऑफ पोटैश क्या है आपका? एक फर्टिलाइजर है, ठीक है। कैसा फर्टिलाइजर है? जो पोटेशियम सप्लाई करता है। तो जल्दी जल्दी इसका आंसर दीजिए, म्यूरेट ऑफ पोटैश का फॉर्मूला क्या होगा? के सी एल होगा, के टू एस ओ फोर होगा, के एन ओ थ्री होगा या फिर के टू एच पी ओ फोर होगा? जल्दी से बताइए इसका आंसर। स्पाई आर की A, Ashwani Dhanda A, Dharmveer Kumar B, Jangra Guri B. Okay, बताइए बाकी सभी आंसर। जितने भी लोग ऑनलाइन हैं जल्दी जल्दी आंसर दीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, ठीक है। ऑनलाइन ज़्यादा है लेकिन वीडियो आप फिर भी लाइक नहीं कर रहे। वीडियो को लाइक करते रहिए और शेयर करते रहिए ज़्यादा से ज़्यादा। बताइए जल्दी जल्दी इसका आंसर। Desi Duniya B, Rajesh Kumar B, Amisha Punia B, Dharmveer Kumar B. ठीक है, जिन्होंने इसका आंसर बताया है बी, उसका आंसर एकदम ठीक है। म्यूरेट ऑफ पोटैश का फॉर्मूला क्या होता है? के सी एल। जिन्होंने ए बताया है उनको मैं बता दूं, K two S O four sulphate of potash का फॉर्मूला होता है, ना कि म्यूरेट ऑफ पोटैश का, ठीक है। म्यूरेट ऑफ पोटैश कौन सा है? के सी एल। और सल्फेट ऑफ पोटैश कौन सा है? के टू एस ओ फोर, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखनी है आपको। म्यूरेट ऑफ पोटैश का फॉर्मूला होता है K C L. Kashish Deswal B, Rajesh Kumar K C L, ठीक है। जांगड़ा गुरी बी आ, आएगा मैम, हाँ जी बी आएगा, के सी एल, ठीक है। म्यूरेट ऑफ पोटैश का फॉर्मूला क्या होता है? म्यूरेट ऑफ पोटैश का फॉर्मूला होता है के सी एल, ठीक है। उसके बाद आप सभी मुझे ये बताइए कि एम ओ पी, इसको शॉर्ट में क्या बोलते हैं? एम ओ पी में पोटैश का, पोटैश की कंसंट्रेशन कितनी होती है, कितने परसेंट के टू ओ मिलता है किसमें? के सी एल में। जल्दी जल्दी बताइए इसका आंसर, क्योंकि फर्टिलाइज़र आपने थोड़े बहुत बेसिक किए होंगे, तो बेसिक किए हैं तो आपको डी ए पी, यूरिया इन सब की पता होगी। तो एस एस पी, कुछ मेन फर्टिलाइजर्स है आपके, जैसे डी ए पी है, यूरिया है, एस एस पी है, एम ओ पी है, इनमें तो एटलीस्ट आपने कंसंट्रेशन याद की होगी पर्टिकुलर, पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट की। तो यहाँ की किसकी पूछी है? म्यूरेट ऑफ पोटैश में पोटेशियम की कंसंट्रेशन कितनी होती है? जल्दी जल्दी इसका आंसर दीजिए, कितनी परसेंट पोटैश होता है एम ओ पी में? धर्मवीर कुमार सिक्सटी परसेंट, जांगड़ा गुरी सिक्सटी परसेंट, बाकी सभी भी बताइए इसका आंसर क्या आएगा। क्या सिक्सटी परसेंट सही आंसर है या गलत है? बताइए जल्दी जल्दी। धर्मवीर कुमार सिक्सटी परसेंट मैम, ओके ठीक है। क्या आएगा इसका आंसर? म्यूरेट ऑफ पोटैश यानी के सी एल, के सी एल के अंदर कितना होता है? के सी एल में पोटैश की कंसंट्रेशन कितनी होती है? Sixty percent. Rajesh Kumar sixty percent, Kashish Deswal sixty percent, ठीक है आपका आंसर, जिन्होंने भी सिक्सटी परसेंट बताया है, ठीक है। तो एम ओ पी में कितनी कंसंट्रेशन होती है न्यूट्रिएंट की? सिक्सटी परसेंट, यानी पोटेशियम उसमें कितना मिलेगा? सिक्सटी परसेंट मिलेगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ruminant have dash number of compartment in their stomach.
जो हमारे र्यूमिनेंट्स होते हैं, र्यूमिनेंट मतलब जिनके स्टमक में र्यूमन प्रेजेंट होता है, जैसे कि गाय, भैंस, बकरी, ये सब किस में आते हैं? ये आते हैं र्यूमिनेंट्स में। तो क्वेश्चन क्या पूछा है? क्वेश्चन ये पूछा है कि र्यूमिनेंट का जो स्टमक होता है उसके अंदर कितने कंपार्टमेंट बने होते हैं, ठीक है, कितने पार्ट उसके अंदर बने होते हैं। ऑप्शन है हमारे पास वन, टू, थ्री या फोर। तो एक कंपार्टमेंट, दो, तीन या चार, कितने कंपार्टमेंट बने होते हैं? जल्दी जल्दी इसका आंसर दीजिए, बताइए जल्दी जल्दी। र्यूमिनेंट्स के स्टमक में कितने कंपार्टमेंट बने होते हैं? सपना डुल फोर, स्पाई आर की सी, अमीषा पुनिया सी, राजेश लोरा फोर। चलिए जितने भी लोग आंसर दे रहे हैं साथ में एक बार ब्रैकेट में इन कंपार्टमेंट का नाम जिसको पता है वो भी मेंशन कर दीजिए। कौन कौन से चार कंपार्टमेंट है जिनको भी ये पता है कि चार कंपार्टमेंट है, ये आपका आंसर एकदम ठीक है। तो चार कंपार्टमेंट है, उन चार कंपार्टमेंट के नाम जिसको पता है जल्दी जल्दी इसके अंदर कमेंट में मेंशन कीजिए। कितने कंपार्टमेंट है? चार। इन चारों के नाम मेंशन कीजिए जल्दी से। राजेश कुमार लोरा फोर, ठीक है, देसी दुनिया बी, जांगड़ा गुरी बी, सॉरी डी, ठीक है, जिन्होंने भी डी आंसर दिया है, कशिश देशवाल, राजेश गामाले, देसी दुनिया, राजेश कुमार लोरा, स्पाई आर की, ठीक है, जिन्होंने भी डी आंसर दिया है एकदम ठीक है आपका, कि इसके अंदर फोर कंपार्टमेंट्स होते हैं। अब जिसको पता है इन कंपार्टमेंट्स के नाम वो जल्दी से मेंशन कर दीजिए। ओके, अमीषा पुनिया ने बताया है चार कंपार्टमेंट के नाम, र्यूमन, रेटिकुलम, ओमेसम, एबोमेसम, ठीक है आपका आंसर, ठीक है। वो चार कंपार्टमेंट है कौन से? चार कंपार्टमेंट में र्यूमन, ओमेसम, एबोमेसम और कौन सा है? रेटिकुलम, ठीक है। तो ये चारों कंपार्टमेंट मिलते हैं हमें र्यूमिनेंट्स में। ओके, ठीक है, आई होप ये क्वेश्चन आपको क्लियर होगा। चारों कंपार्टमेंट के नाम जिनको याद नहीं है वो एक बार पढ़ लीजिए, ठीक है। तो चार कंपार्टमेंट है, rumen, reticulum, omasum and abomasum. Next question पे आते हैं, highest egg producing state in India. Jangra Guri, ठीक है, आपने भी ठीक बताया इसका आंसर, ओमेसम, एबोमेसम, र्यूमेन और रेटिकुलम, ठीक है। क्वेश्चन क्या है? Highest egg producing state in India is. India के अंदर इनमें से कौन सी स्टेट में एग प्रोडक्शन सबसे हाईएस्ट होता है? ऑप्शन क्या है? First one is Punjab, second is Tamil Nadu, third is Andhra Pradesh and the fourth one is, sorry, third is Uttar Pradesh and the fourth one is Andhra Pradesh. इन चारों में से एग प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा कौन सी स्टेट में होता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। तो एग प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा कौन सी स्टेट में होता है, बताइए जल्दी जल्दी। अमीषा पुनिया डी, गामा आड़े डी, ओके, स्पाई आर की डी, सेजल आंध्र प्रदेश, देसी दुनिया डी, अमीषा पुनिया डी। ठीक है, आप सभी आंसर दे रहे हैं तो क्या आएगा इसका आंसर? आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश ऐसी स्टेट है जिसके अंदर एग प्रोडक्शन हाईएस्ट होता है। अगर हम इंडिया की सभी स्टेट्स को कंपेयर करें तो मैक्सिमम एग प्रोडक्शन कौन सी स्टेट में होगा? मैक्सिमम एग प्रोडक्शन होगा आंध्र प्रदेश में। कशिश देशवाल डी, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम। आप वीडियो को लाइक करते रहिए, ठीक है, मुझे बार-बार कहना ना पड़े, लाइक करते रहिए। उसके अलावा जल्दी जल्दी जितने भी लोग ऑनलाइन हैं वो आंसर भी देते रहिए, उसके अलावा शेयर करिए अपने फ्रेंड्स में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is known as poor man's cow. ठीक है, इन चारों में से गरीब की गाय यानी पुअर मैंस काउ किसको कहा जाता है? धर्मवीर कुमार डी, राजेश कुमार। ठीक है, आपके पीछे वाले क्वेश्चन का आंसर। अब क्या पूछा है मैंने इस क्वेश्चन में? इस क्वेश्चन में मैंने पूछा है which of the following is known as poor man's cow. इनमें से पुअर मैंस काउ किसे कहा जाता है? First option is sheep, second is buffalo, third is chicken and the fourth one is goat. Amisha Punia D, spy are की डी, ओके। बताइए इन चारों में से पुअर मैंस काउ किसको कहा जाता है? बताइए क्या आएगा इसका answer? Sejal goat, Sapna Dhul sheep, Rajesh Kumar D, Dharmveer Kumar D, okay, Amisha Punia goat, Ashwani Dhanda D. इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर जिन्होंने डी दिया है उनका आंसर एकदम करेक्ट है, ठीक है। गोट यानी बकरी को क्या कहा जाता है? बकरी को कहा जाता है पुअर मैंस काउ, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका वेटनरी या एनिमल साइंसेज में से है। एनिमल साइंसेज के भी क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर आते हैं हर बार। अभी तक के जितने भी एग्जाम हुए हैं सभी में क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या था कि पुअर मैंस काउ किसको कहा जाता है? तो पुअर मैंस काउ कहा जाता है गोट को, बकरी को, ठीक है। किरण देवी डी, जिन्होंने भी डी आंसर दिया है उनका बिल्कुल ठीक है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है silage has a dry matter of around. बताइए साइलेज में ड्राई मैटर कितना होता है? जल्दी जल्दी इसका आंसर दीजिए। साइलेज में ड्राई मैटर का कंटेंट कितना होता है? Ten to fifteen percent, twenty to thirty percent, forty to fifty percent, sixty to seventy. इसके अंदर आप दो क्वेश्चन बताइए, एक आपको बताना है इसमें मॉइस्चर कंटेंट और उसके अलावा आपको बताना है ड्राई मैटर कंटेंट। ये दोनों चीज़ें आप बताइए कि जो साइलेज है उसके अंदर मॉइस्चर कंटेंट कितना होता है और ड्राई मैटर कंटेंट कितना होता है। एग्जाम में क्वेश्चन बहुत बार आया है लेकिन क्वेश्चन मोस्टली रिपीट होता है मॉइस्चर का, तो इसके भी आने के चांसेस हैं। तो दोनों क्वेश्चन का आप आंसर बताइए।
जांगड़ा गुरी मैम डेट कब तक आएगी एग्ज़ाम की? देखिए अभी कुछ ऐसा पता नहीं है, लेकिन एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि दस एक दिन में डेट आ जाएगी आपकी, ठीक है। मैम रूमिनेंट वाले वाला की चैप्टर, ओके रूमिनेंट वाला आपका एनिमल साइंस में से क्वेश्चन कवर होता है, ठीक है, वो भी आपका एनिमल साइंस का ही पार्ट है। Amisha Punia B, Sejal twenty to thirty percent, Jangra Guri B, Kashish Deshwal B. बताइए इसका आंसर। ड्राई मैटर कंटेंट और मॉइस्चर कंटेंट आपको दोनों बताने हैं क्योंकि दोनों आने के चांसेस हैं। हमें क्वेश्चन इस तरीके से कवर करने हैं कि अगर क्वेश्चन डायरेक्ट ना आके थोड़ा चेंज कर दिया जाए तो भी हम उसका आंसर दे सकें, ठीक है। तो साइलेज का क्या पूछा है? साइलेज के अंदर ड्राई मैटर और मॉइस्चर कंटेंट पूछ रही हूँ मैं, क्वेश्चन में सिर्फ ड्राई मैटर पूछा है। बताइए जल्दी से क्या क्या आंसर आएंगे इसके। Kashish Deshwal B, Amisha Punia twenty to thirty percent, ठीक है। जिन्होंने भी बी आंसर दिया है, ड्राई मैटर कंटेंट आपने एकदम ठीक बताया है, कितना? बीस से तीस परसेंट, ठीक है, बीस से तीस परसेंट ड्राई मैटर कंटेंट होता है। और अगर आपसे पूछा जाए मॉइस्चर कंटेंट वो कितना होगा, क्योंकि जब हम फोडर देते हैं तो उसमें दो चीज़ें आती हैं। कौन कौन सी दो चीज़ें आती हैं? एक आता है उसमें हे, एक आता है साइलेज। इन दोनों की मॉइस्चर परसेंटेज बहुत बार एग्जाम में पूछी जाती है कि हे के अंदर कितना परसेंट मॉइस्चर पाया जाता है और साइलेज में कितना परसेंट मॉइस्चर पाया जाता है। तो जल्दी से जल्दी बताइए। सेजल ने आंसर दिया है मॉइस्चर कंटेंट टेन टू फिफ्टीन परसेंट। बाकी सभी बताइए टेन टू फिफ्टीन परसेंट आएगा या ज़्यादा आएगा, कितना आएगा? जितने भी लोग ऑनलाइन हैं एटलीस्ट आप बताइए इसमें कि हे और साइलेज इन दोनों में, इन दोनों का मॉइस्चर परसेंटेज कितना कितना होता है, बताइए जल्दी से। जो आप बता रहे हैं टेन टू फिफ्टीन परसेंट वो सही है या नहीं है, बाकी बताइए इसमें क्या आएगा इसका आंसर। कितने परसेंट मॉइस्चर कंटेंट होता है हे में और कितने परसेंट मॉइस्चर कंटेंट होता है साइलेज में, जल्दी से जल्दी बताइए। साहिल वर्मा मैम साइलेज क्या होता है? जो एनिमल्स को फोडर खिलाते हैं वो दो फॉर्म में होता है, जो ज़्यादा ड्राई होता है वो होता है हे, ठीक है, और जो थोड़ा सा वेट होता है और जो फर्मेंटेशन करके बनाया जाता है उसको साइलेज बोलते हैं, ठीक है। हे में क्या करते हैं, डायरेक्ट कट करते हैं उसको और ड्राई करके और डायरेक्ट एनिमल को फीड करवाते हैं, फर्मेंटेशन वाली प्रोसेस उसमें नहीं होती, लेकिन साइलेज में फर्मेंटेशन वाली प्रोसेस होती है, ठीक है। तो एक टाइप का ये ड्राई हो गया, इसके अंदर मॉइस्चर परसेंटेज कम होगी। जो आपने बताई है सेजल ने टेन टू फिफ्टीन परसेंट जो मॉइस्चर कंटेंट बताया है वो इसका होता है हे का। हे का मॉइस्चर कंटेंट पंद्रह बीस परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है, पंद्रह बीस परसेंट से ज़्यादा हे का मॉइस्चर कंटेंट नहीं होना चाहिए और साइलेज का चालीस से साठ परसेंट मॉइस्चर कंटेंट हो सकता है, ठीक है। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि हे और साइलेज में मेन डिफरेंस क्या है। इनमें मेन डिफरेंस होता है कि इसको किस प्रोसीजर, ये तो डायरेक्ट हम क्या करते हैं कट करके और फीड करवा देते हैं और इसकी करवाते हैं फर्मेंटेशन, और मेन जो डिफरेंस होता है वो इनके मॉइस्चर कंटेंट में होता है। इसका जो मॉइस्चर कंटेंट होगा वो पंद्रह बीस परसेंट से ज़्यादा नहीं होगा और इसका मॉइस्चर कंटेंट वेरी करेगा साइलेज का कितना, फोर्टी टू सिक्सटी परसेंट, आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन क्लियर होगा, ठीक है। आप रिस्पॉन्ड करते रहिए कि क्वेश्चन आपको क्लियर हुआ है या नहीं हुआ, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सेजल ओके मैम, ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम। आई होप समझ में आ गया होगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है pashmina is the name given for. यहाँ पर एक वर्ड दिया गया है पैशमीना, ठीक है। क्वेश्चन क्या पूछा है कि जो पैशमीना वर्ड है वो किसको नाम, ये नाम किसको दिया जाता है। ऑप्शन में क्या है, सभी में हेयर्स है, यहाँ पर मीट है, ठीक है। क्वेश्चन क्या ऑप्शन है, हेयर ऑफ एंगोरा गोट, कि एंगोरा गोट है उसके हेयर्स को पैशमीना कहा जाता है। ऑप्शन बी क्या है, बफलो के हेयर्स को पैशमीना कहा जाता है। ऑप्शन सी क्या है, कश्मीरी गोट को पैशमीना कहा जाता है। और लास्ट ऑप्शन क्या है कि जो गोट का मीट होता है उसको पैशमीना कहा जाता है। जांगड़ा गुरी ओके मैम ओके। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा कि पैशमीना वर्ड इन चारों ऑप्शंस में से किससे रिलेटेड है। ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि पैशमीना वर्ड इंपॉर्टेंट है आपके लिए। बताइए इसका आंसर क्या आएगा। Sejal C, Rajesh C, spy R K C, Jangra Guri, Dharmveer Kumar okay, Rajesh Kumar Lora C. ठीक है, आप सभी ने जिन्होंने सी आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल ठीक है। जो कश्मीरी गोट होती है हमारी, उसके हेयर्स को क्या कहा जाता है, उसके हेयर्स को कहा जाता है पैशमीना, ठीक है, उसके हेयर्स को पैशमीना कहा जाता है। गोवर्धन शर्मा सी, देसी दुनिया सी। चलिए इसका आंसर आपने दे दिया। इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन और आ सकता है कि जो एंगोरा गोट है, फर्स्ट ऑप्शन में क्या लिखा हुआ है, फर्स्ट ऑप्शन में लिखा हुआ है एंगोरा गोट, इसके हेयर्स को एक नाम दिया जाता है, एक पर्टिकुलर, एक पर्टिकुलर टर्म दी जाती है, उसको क्या कहा जाता है, वो जल्दी जल्दी सभी बताइए कमेंट में कि एंगोरा गोट का जो हेयर्स होते हैं उनको क्या कहा जाता है। जैसे कश्मीरी गोट के हेयर्स किससे रिलेटेड है, पैशमीना से, वैसे ही पूछा है एंगोरा का, ठीक है। जल्दी जल्दी बताइए इसका आंसर क्या आएगा कि एंगोरा गोट के हेयर्स को क्या कहा जाता है, बताइए जल्दी जल्दी। जो भी लोग ऑनलाइन है रिप्लाई कीजिए इसका, जिसको इसका आंसर पता है जल्दी से रिप्लाई कीजिए। जैसे कश्मीरी गोट के हेयर्स को पैशमीना कहा जाता है, वैसे ही एंगोरा गोट के हेयर्स को क्या कहेंगे हम, बताइए जल्दी जल्दी क्या आएगा इसका आंसर। जिन्हें भी पता है इसका आंसर दीजिए जल्दी से, बताइए। एंगोरा नहीं, एंगोरा तो आपने बता, एंगोरा गोट के उसको पूछा है मैंने, हेयर्स को क्या कहा जाता है। मोहेर वर्ड सुना होगा आपने, ठीक है। जैसे पैशमीना वर्ड रिलेटेड है कश्मीरी गोट से, ठीक है, वैसे ही एंगोरा वर्ड रिलेटेड है किससे, मोहेर से। वैसे ही जो मोहेर है ये नाम किसको दिया जाता है, सेजल, बिल्कुल ठीक है आपका आंसर, इसका आंसर आएगा मोहेर, ठीक है। जो एंगोरा गोट्स होते हैं उसके हेयर्स को क्या कहा जाता है, मोहेर कहा जाता है, ठीक है। चलिए मोहेर, किरण देवी मोहेर, देसी दुनिया mohair, okay. Angora goat hair is angora नहीं, ठीक है, एंगोरा नहीं कहते उसको, मोहेर कहते हैं, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? अमीषा पुनिया मोहेर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following fruit contain highest amount of ascorbic acid. Ascorbic acid क्या होता है? विटामिन सी को हम एस्कोर्बिक एसिड बोलते हैं केमिकली। चार ऑप्शन दे दिए गए हैं हमें, कौन कौन से? फर्स्ट इज आंवला, second is mango, third is apple and the fourth one is orange. इन चारों में से एस्कोर्बिक एसिड या विटामिन सी किसके अंदर मैक्सिमम मिलता है? जल्दी जल्दी इसका आंसर दीजिए, क्या आएगा इसका आंसर? इन चारों में से हाईएस्ट एस्कोर्बिक एसिड कंटेंट किस में पाया जाता है, यानी विटामिन सी सबसे ज़्यादा किस में पाया जाता है इन चारों ऑप्शन में से? बताइए जल्दी जल्दी। ओके, वासु कंबोज ए, सेजल ए, अ, सेजल ने क्या कहा है? Orange. Okay, Amisha Punia C, spy आर्की ए, वासु कंबोज आंवला, जांगड़ा गुरी सी। बताइए जल्दी जल्दी, जितने भी लोग ऑनलाइन हैं जल्दी जल्दी बताइए इसका आंसर। और वीडियो को लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए, ठीक है, और सब्सक्राइब भी कीजिए जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। सेजल आंवला, कशिश देशवाल ए, ओके, जिन्होंने इसका आंसर दिया है ए, उनका आंसर एकदम ठीक है। हाईएस्ट एस्कोर्बिक एसिड इन चारों में से मिलता है आंवला में। ऑप्शन में अगर जैसे इसके अंदर क्या गिवन है, इसमें दे रखा है, इन चारों में से हमें चूज करना था हाईएस्ट एस्कोर्बिक एसिड। लेकिन अगर हम ऑप्शन ना दिए जाए हमसे और डायरेक्ट पूछा जाए कि इन चारों, डायरेक्ट ये पूछा जाए कि हाईएस्ट एस्कोर्बिक एसिड या विटामिन सी किस में मिलता है, उसका आंसर क्या लिखेंगे आप? मतलब आंवला से ज़्यादा, आंवला से ज़्यादा एस्कोर्बिक एसिड किस में मिलता है, जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या आएगा। राजेश कुमार लो, नहीं आता, ओके, धर्मवीर कुमार ए। क्या क्वेश्चन पूछा है मैंने इसके अंदर, इस क्वेश्चन के अंदर हमें आंवला ही था इन चारों में से जिसके अंदर हाईएस्ट क्या है, विटामिन सी कंटेंट है या एस्कोर्बिक एसिड है। अगर हमें आंवला के अलावा एक और ऑप्शन दे दिया जाए जिसके अंदर आंवला से भी ज़्यादा विटामिन सी या फिर एस्कोर्बिक एसिड मिलता है, उसका नाम बताइए जल्दी से। ओके, इन्होंने आंसर दिया है जांगड़ा गुरी, बारबेडोज, बारबाडेंस चेरी नहीं, बारबाडेंस चेरी नहीं बोलते, आपका आंसर ठीक है लेकिन थोड़ी स्पेलिंग मिस्टेक है, ठीक है। ये होता है बारबेडोज चेरी, ठीक है। बारबेडोज चेरी के अंदर मैक्सिमम विटामिन सी कंटेंट मिलता है, ठीक है। तो बारबेडोस चेरी अगर आपका ऑप्शन में आएगा तो उसका आंसर आंवला नहीं होगा, उसका आंसर होगा बारबेडोस चेरी, क्योंकि सबसे ज़्यादा विटामिन सी इसी में मिलता है, इसके बाद आंवला आता है, ठीक है। क्योंकि इस क्वेश्चन में हमारे पास बारबेडोस चेरी नहीं था तो हमने क्या क्लिक कर दिया, हमने टिक कर दिया आंवला पे। ओके, कशिश बारबेडोस चेरी, ठीक है आपका आंसर। तो सबसे पहले सबसे ज़्यादा विटामिन सी कंटेंट किस में मिलता है? बारबेडोस चेरी में। उसके बाद सेकंड पे आंवला आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Ratna variety of mango is a cross of. ये वैरायटी पे क्वेश्चन है, वैरायटीज आपकी हॉर्टिकल्चर की एग्जाम में आई हुई है, कुछ पर्टिकुलर जो इंपॉर्टेंट फ्रूट है उनकी वैरायटी पूछी गई है, ठीक है। स्पेशली एक क्रॉस भी पूछा गया था, तो उसी तरीके से एक क्रॉस पूछा गया है हमसे। क्या हम, हमें एक वैरायटी का नाम दे दिया गया, ये एक्चुअल में एक हाइब्रिड है, कौन सा? रत्ना, ठीक है। क्वेश्चन क्या पूछा है हमसे कि जो रत्ना है ये वैरायटी हमें गिवन है, किसकी वैरायटी है ये? ये मैंगो की वैरायटी है, इतना हमें गिवन है। पूछा क्या है? पूछा हमसे ये है कि रत्ना किसका क्रॉस है। ऑप्शन ए है नीलम इंटू दशहरी, सेकंड है दशहरी इंटू नीलम, थर्ड है Neelam into Alphonso, and fourth option is none of these. Okay ma'am, spelling mistake हो गई, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। नेक्स्ट वासु कंबोज सी, बताइए इसका आंसर। इन चारों में से क्या आंसर आएगा? रत्ना किसका क्रॉस है बताइए। वासु कंबोज सी, जांगड़ा गुरी सी, सेजल सी, बताइए क्या आंसर आएगा। जितने भी लोग ऑनलाइन हैं सभी और भी आंसर दीजिए, क्या आएगा इसका आंसर? अमीषा पुनिया बी, बाकी सभी ने बोला है सी। चलिए बताइए इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर आएगा सी। तो जिन्होंने सी आंसर दिया है उसका बिल्कुल ठीक है। हम इसको इस तरीके से याद करते हैं, N A R. N A R का मीनिंग क्या है? एन ए आर का मीनिंग क्या है? एन ए आर का मीनिंग है नीलम इंटू एल्फोंसो, ठीक है। नीलम इंटू एल्फोंसो का क्रॉस इन्होंने मिलके क्या बनाया? इन्होंने मिलके बनाया रत्ना, ठीक है। राजेश सी, कशिश सी, अमीषा पुनिया दशहरी इंटू नीलम, नहीं, इसका आंसर ये आएगा नीलम इंटू एल्फोंसो रत्ना, ठीक है। एन ए आर नाम से आप याद रखिएगा कि जो लास्ट वर्ड होता है वो रिजल्टेंट हाइब्रिड जो हमारा बना होता है वो है, और स्टार्टिंग वाले जो दो वर्ड है वो इसके क्रॉस को बता रहे हैं, ठीक है। तो इसका क्रॉस होता है नीलम इंटू एल्फोंसो। तो नीलम और एल्फोंसो दोनों के क्रॉस क्या है? रत्ना, जो कि एक मैंगो की वेराइटी है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा कि मैंगो के जो क्रॉस है वो अच्छे से याद कर लीजिएगा, ठीक है। एग्जाम में आने के चांसेस होते हैं इसके। क्रॉस लास्ट टाइम भी एक आया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आज का? नेक्स्ट क्वेश्चन है the first K V K was established in 1974। First K V K कहाँ एस्टेब्लिश किया गया था? इसमें Amisha Punia, okay ma'am, okay. चलिए फर्स्ट के वी के पूछा गया है, इसके आंसर में साथ में आप के वी के की फुल फॉर्म लिखिए और साथ में इसका आंसर दीजिए कि जो पहला के वी के था, ये भी डेट इसमें हमें याद रखनी है, 1974 में बना था। ऑप्शन में है नागपुर, ठीक है, सेकंड है Nilokheri, third is Ludhiana and the fourth one is Pondicherry. तो क्वेश्चन क्या पूछा है हमसे, इन चारों में से पहला के वी के कहाँ बना था, ठीक है, पहला के वी के कहाँ बना था। तो के वी के की फुल फॉर्म भी लिखिए आप सभी, के वी के होता क्या है?
Vasu Kamboj D, Sejal Pondicherry, Vasu Kamboj D, okay, Jangra Guri D, Dharmveer Kumar D, Amisha Punia D. बताइए इसका आंसर सभी, साथ में केवीके की फुल फॉर्म भी बताइए। अमीषा कृषि विज्ञान केंद्र, सही है, ठीक है आपका आंसर। उसके अलावा जांगड़ा गुरी ने भी बताया है कृषि विज्ञान केंद्र, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आएगा? केवीके क्या होता है? कृषि विज्ञान केंद्र। तो आपको ध्यान रखना है एग्जाम में इससे क्या-क्या क्वेश्चन आ सकते हैं। एक क्वेश्चन तो ये आ सकता है कि केवीके स्टैंड फॉर, तो आप सभी ने इसका आंसर ठीक दिया है, राजेश, धर्मवीर, अमीषा पुनिया, कशिश, देसी दुनिया, ठीक है। तो कृषि विज्ञान केंद्र, तो केवीके स्टैंड फॉर कृषि विज्ञान केंद्र, एक ये क्वेश्चन आ सकता है। सेकंड क्वेश्चन ये आ सकता है कि जो फर्स्ट केवीके है वो कब बना था, वो हमें क्वेश्चन में गिवन है, लेकिन आप याद रखिए हो सकता है आपके क्वेश्चन में पूछा ही ये जाए कि बना कब था फर्स्ट केवीके, तो फर्स्ट केवीके बना था 1974 में, okay, by T N A U in Coimbatore Tamil Nadu. इन चारों में से बताइए कहाँ बना था? नागपुर, नीलोखेड़ी, लुधियाना, पौंडीचेरी। तो फर्स्ट केवीके हमारा बना था पौंडीचेरी, जो तो जिन्होंने डी आंसर दिया है उसका आंसर एकदम ठीक है, पौंडीचेरी। और केवीके का काम क्या होता है? केवीके फार्मर्स को गाइड करने के लिए बने होते हैं। उसके अलावा फार्मर को कोई ट्रेनिंग देनी होती है तो ट्रेनिंग भी वहाँ प्रोवाइड की जाती है। उसके अलावा फार्मर को कोई भी हेल्प चाहिए तो वो फार्मर के लिए अवेलेबल होते हैं, ठीक है, ओके। वासु कंबोज मैम वीड का पार्ट टू कब करोगे? वासु कंबोज वीड साइंस पूरी आपकी ऐप पे अपलोड हो चुकी है, ठीक है। वीड साइंस कब की कंप्लीट हो चुकी है, उसके जितने भी पार्ट्स थे वो सारे ऐप पे अपलोड हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है in India which fertiliser manufactured first. India के अंदर इन चारों में से कौन सा फर्टिलाइजर सबसे पहले बना था? इंडिया के अंदर पूछा है, इंडिया में सबसे पहले कौन सा फर्टिलाइजर बना था? Option first is urea, second is DAP, third is SSP and the fourth one is ASN, ठीक है। तो ये तो डिफरेंट सा फर्टिलाइजर है ये, क्योंकि हमारे मेन क्रॉप के अंदर जो यूज़ होते हैं वो ये तीन यूज़ होते हैं, तो ऑब्वियसली इन तीनों में से कुछ ऑप्शन होगा, यूरिया, एसएसपी, डीएपी। तो इन तीनों में से ऑप्शन बताइए कौन सा फर्टिलाइजर सबसे पहले बना था? Vasu Kamboj C, Amisha Punia D. Ma'am first क्या पूछा है? Vasu Kamboj C, okay. Spy R की urea, Vasu Kamboj C, Amisha Punia ASN, Sejal SSP. चलिए जिन्होंने भी इसका आंसर दिया है सी, उनका आंसर एकदम ठीक है। सिंगल सुपर फॉस्फेट एसएसपी पहला फर्टिलाइजर है जो इंडिया में बना था, और इसके अंदर कितना परसेंट फॉस्फेट मिलता है हमें बताइए, ये भी जल्दी जल्दी आंसर दीजिए। सिंगल सुपर फॉस्फेट, ठीक है, जांगड़ा गुरी ने इसकी फुल फॉर्म ठीक बताई है। तो एसएसपी के अंदर कितने परसेंट फॉस्फोरस मिलता है और कितने परसेंट सल्फर मिलता है, जल्दी जल्दी इसका आंसर दीजिए। तो एसएसपी में availability of sulphur and phosphorus, जल्दी जल्दी बताइए इसका आंसर क्या आएगा। एसएसपी में फॉस्फोरस और सल्फर की परसेंटेज कितनी है?
क्योंकि दोनों ही एग्जाम में आ सकते हैं, एग्जाम में आया भी हुआ है इससे रिलेटेड क्वेश्चन। एसएसपी में परसेंटेज बताइए, परसेंटेज कितनी है न्यूट्रिएंट की, सल्फर की और फॉस्फेट की, बताइए जल्दी से। सिक्सटीन, सिक्सटीन ठीक है, सिक्सटीन ठीक है आपका। अगर हम बात करें पी टू ओ फाइव की तो कितना मिलेगा, सिक्सटीन परसेंट। और अगर हम बात करते हैं सल्फर की तो एसएसपी में कितना परसेंट सल्फर मिलेगा, ट्वेल्व परसेंट। ये शायद मैं आपको बता भी चुकी हूँ पीछे एक लाइव वीडियो के अंदर कि जो फॉस्फेट कंटेंट है, ठीक है, जो फॉस्फेट कंटेंट इसमें है कितना है, सिक्सटीन परसेंट, और जो सल्फर कंटेंट है वो कितना है, वो है ट्वेल्व परसेंट। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम। जिन्होंने भी सिक्सटीन बताया है, कौन कौन से, वासु कंबोज ने, जांगड़ा गुरी, देसी दुनिया, ठीक है, चलिए ठीक है, इस, इन सभी का आंसर फॉस्फे, फॉस्फेट कंटेंट कितना है, सिक्सटीन परसेंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है Kashish Deshwal sixteen P two O five twelve sulphur, okay, Sejal twelve percent, ठीक है, जिन्होंने भी आंसर बताया है, ओके। चलिए क्वेश्चन क्या है, वाइट अल्कली सॉइल्स आर, इनमें से वाइट अल्कली सॉइल किसे कहा जाता है? ऑप्शन है acid soil, second is saline soil, third is saline sodic soil and the last one is sodic soil. तो ये सॉइल साइंस के से क्वेश्चन आया है, ओके। चलिए ये मेंटी क्विज के लिए आप सभी रेडी हो, ठीक है, चलिए यस सर रेडी हूँ, ओके, सभी रेडी रहिए मेंटी क्विज के लिए, ओके। चलिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए वीडियो को। क्या क्वेश्चन पूछा है मैंने, वाइट एल्कली सॉइल, इनमें से वाइट एल्कली सॉइल कौन सी है? Vasu Kamboj ma'am please tell something about Menti quiz. देखिए वासु, ये सर आपको बता देंगे सब कुछ, ठीक है, मेंटी क्विज के बारे में। अभी आप एक बार क्वेश्चन पे फोकस कीजिए, ठीक है। सर अपलोड कर देंगे ये वीडियो क्विज के कंप्लीट इंट्रोडक्शन। स्पाई आर की B, Jangra Guri B, Vasu Kamboj C, Rajesh Kumar ma'am Hindi में, धर्मवीर कुमार बी, ओके। बताइए वाइट अल्कली सॉइल। चलिए टुडे एट, चलिए आपका टाइम आ गया कि BSc agriculture 6 ईयर के लिए जो मेंटी क्विज है वो होगा आठ बजे आज, ठीक है। तो आप सभी रेडी रहिए। क्वेश्चन क्या है, वाइट अल्कली सॉइल इन चारों में से किसे कहा जाता है? तो जिन्होंने भी आंसर दिया है बी, उसका आंसर एकदम ठीक है। अगर हम सलाइन सॉइल की बात करें तो सलाइन सॉइल को कहा जाता है वाइट अल्कली सॉइल, और सोडिक सॉइल को क्या कहा जाता है? सोडिक सॉइल को कहा जाता है क्या? ब्लैक अल्कली सॉइल, ठीक है। वाइट अल्कली सॉइल किसे कहा जाता है? सलाइन सॉइल को, और सोडिक सॉइल को क्या कहा जाता है? ब्लैक अल्कली सॉइल। देसी दुनिया बी, चलिए, वाइट अल्कली सॉइल किसे कहा जाता है? Saline soil. ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। वीडियो को शेयर करते रहिए, लाइक करते रहिए, ठीक है। क्वेश्चन क्या है? Guava belong to family. Guava यानी अमरूद, अमरूद कौन सी फैमिली को बिलोंग करता है? ठीक है, क्वेश्चन क्या है? गुआवा कौन सी फैमिली को बिलोंग करता है? ऑप्शन है Myrtaceae, second is Caricaceae, third is Euphorbiaceae and the fourth one is Rosaceae. बताइए इन चारों में से गुआवा कौन सी फैमिली को बिलोंग करता है? बताइए क्या आएगा। हॉर्टिकल्चर का क्वेश्चन है, हॉर्टिकल्चर लास्ट टाइम एग्जाम में आई थी, तो इस बार भी चांसेस है ज़्यादा से ज़्यादा आने के। ओके, चलिए क्या आएगा इसका आंसर बताइए। इसका आंसर पार्टिसिपेट करते रहिए और शेयर करते रहिए वीडियो को, ठीक है, और लाइक कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा ताकि आप कॉन्टिन्यूसली एग्जाम के लिए क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकें। ओके, सभी ने आंसर दिया है इसका ए, ठीक है, ठीक है, जिन्होंने आंसर इसका दिया है ए, तो मिर्टेसी फैमिली को गुआवा बिलोंग करता है। अब आप ये बताइए कि गुआवा का साइंटिफिक नेम क्या होता है, क्योंकि एग्जाम में ये भी आ सकता है बॉटनिकल नेम या साइंटिफिक नेम ऑफ गुआवा, ठीक है। जल्दी से बताइए इसका आंसर। जो भी ए आंसर दे रहे हैं एकदम ठीक है, मिर्टेसी फैमिली को बिलोंग करता है गुआवा। मैंने इसके बाद एक क्वेश्चन और पूछा इससे रिलेटेड, क्या कि गुआवा का साइंटिफिक नेम क्या है? Vigyan zone India, Myrtaceae, okay. Amisha Punia Myrtaceae, Rajesh Kumar, ठीक है आपका आंसर। बताइए जल्दी से गुआवा का साइंटिफिक नेम क्या है? Ma'am now possibility of vegetable is high. Okay, vegetable के क्वेश्चन में इंक्लूड हो जाएंगे, ठीक है, लेकिन हॉर्टिकल्चर और वेजिटेबल में से वही वेजिटेबल्स आएगी जो मेन मेन है या ज़्यादा ग्रो की जाती है। बताइए जल्दी से इसका आंसर। सीडियम गुआजवा, ठीक है आपका आंसर जिन्होंने बताया है। तो गुआवा का साइंटिफिक नेम क्या है? गुआवा का साइंटिफिक नेम है सीडियम गुआजावा, ठीक है, ये इसका साइंटिफिक नेम है। और ये किसको बिलोंग करता है? ये बिलोंग करता है मिर्टेसी फैमिली को। ओके, जिन्होंने इसका आंसर दिया है ठीक है, सीडियम गुआजवा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? विज्ञान जोन इंडिया सेवरस स्नेप। चलिए कशिश, सीडियम गुआजवा, ओके। जांगड़ा गुरी, ओके मैम। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है? Okra belong to family. Okra किसको कहा जाता है? ओकरा कहते हैं भिंडी को, ठीक है। ओकरा का साइंटिफिक नेम क्या है? साइंटिफिक नेम नहीं, इसकी फैमिली बतानी है आपको। फैमिली कौन सी है इसकी? फर्स्ट ऑप्शन है Solanaceae, second is Malvaceae, third is Tiliaceae and the fourth one is Cruciferae. Scientific name की एक लिस्ट आ जाएगी आपके पास, ठीक है। बताइए ओकरा कौन सी फैमिली को बिलोंग करता है? सोलेनेसी, मालवेसी, टिलिएसी या क्रूसीफेरी?
Jangra Guri thank you, Sejal B, Vasu Kamboj B, Amisha Punia B, Rajesh Kumar B. ठीक है, जिनका आंसर, जिन्होंने भी बी आंसर बताया है, तो ओकरा बिलोंग करता है मालवेसी फैमिली को। ठीक है, next question, fruit crop tolerant to salinity is. Cotton और भिंडी मालवेसी, ठीक है, कॉटन और भिंडी ये दोनों मालवेसी फैमिली के ही है। क्वेश्चन क्या है अभी, fruit crop tolerant to salinity, कि सलाइन कंडीशन के अंदर कौन सा फ्रूट क्रॉप हम इजीली ग्रो कर सकते हैं जो टॉलरेट कर सकता है सलाइन कंडीशन को। मतलब अगर हमारी सॉइल के अंदर सॉल्ट कंसंट्रेशन थोड़ी ज़्यादा है तो इन चारों में से कौन सा फ्रूट सुटेबल है, बेर, मैंगो, एप्पल या ऑरेंज। बताइए इन चारों में से क्या आएगा इसका आंसर। इन चारों में से बेर, मैंगो, एप्पल या ऑरेंज, इन चारों फ्रूट्स क्रॉप में से कौन सा सलाइन को टोल, सलाइन कंडीशन को टॉलरेट कर सकता है? Vasu Kamboj A, Sejal A, Jangra Guri D, Amisha Punia बेर। बताइए प्रवीण कुमार ए। चलिए क्या आएगा इसका आंसर, बेर, मैंगो, ऑरेंज या एप्पल? कशिश ए, धर्मवीर कुमार ए। चलो जिन्होंने इसका आंसर दिया है ए, ठीक है, उनका आंसर बेर। ठीक है, तो बेर एक ऐसी क्रॉप है जो सलाइन कंडीशन को टॉलरेट कर सकती है और इजीली सॉल्ट अफेक्टेड सॉइल में हम इसको ग्रो कर सकते हैं। राजेश कुमार बेर, देसी दुनिया ए। ठीक है, तो जिन्होंने भी इसका आंसर ए दिया है, ठीक है, उनका आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, U P A S one twenty is a variety of, चार क्रॉप्स गिवन है हमें, वीट, पीजन पी, बार्ले, उर्द। ठीक है, इन चारों क्रॉप में से U P A S one twenty कौन सी क्रॉप की वैरायटी है, बताइए इनका आंसर क्या आएगा। वीट आपको पता है, बार्ले को हिंदी में क्या बोलते हैं, बार्ले को बोलते हैं जो, पीजन पी को बोलते हैं अरहर। ठीक है, ये उर्द इसका हिंदी नेम ही है। तो U P A S one twenty is a variety of, किसकी वैरायटी है ये बताइए। Bharat Soni A, Kiran Devi A, Desi Duniya A, Vasu Kamboj B. बताइए जल्दी से U P A S one twenty इन चारों में से किसकी वैरायटी है, कौन सी क्रॉप की वैरायटी है ये? Kashish Deshwal B, Jangra Guri B, Sejal उर्द, अमीषा पुनिया पीजन पी। बताइए जल्दी से जिन्होंने आंसर नहीं दिया है किसकी वैरायटी है ये? जांगड़ा गुरी पीजन पी। चलिए ये किसकी वैरायटी है? ये पीजन पी यानी अरहर की वैरायटी है ये। और अरहर का साइंटिफिक नेम क्या होता है? अरहर का साइंटिफिक नेम होता है कैजेनस कजान, ठीक है, कैजेनस कजान जो लेग्यूमिनस फैमिली को बिलोंग करता है। और U P A S one twenty किसकी वैरायटी है? वो इसी की वैरायटी है पीजन पी की, जिसको बोला जाता है रेड ग्राम या फिर अरहर। साइंटिफिक नेम क्या है? कैजेनस कजान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम। लास्ट क्वेश्चन है ये, cricket ball is an improved variety of cricket ball. Last question है आज का हमारा कि क्रिकेट बॉल किसकी वैरायटी है? चार हमें फ्रूट क्रॉप्स दे दी, first one is sapota, second is mango, third is litchi and the fourth one is guava. इन चारों में से क्रिकेट बॉल किसकी वैरायटी है बताइए? What is known as red gram? Sejal, जो पीजन पी मैंने बताया, पीजन पी को कहा जाता है रेड ग्राम, ठीक है। चलिए अमीषा, पीजन पी को कहा जाता है रेड ग्राम। क्या क्वेश्चन पूछा है मैंने? क्रिकेट बॉल इन चारों फ्रूट्स में से किसकी वैरायटी है? Vasu Kamboj A, Rajesh Kumar D, Jangra Guri A, Sejal sapota. बताइए किस, जिन्होंने आंसर नहीं दिया है जल्दी से बताइए इन चारों फ्रूट में से क्रिकेट बॉल किसकी वैरायटी है? धर्मवीर कुमार ए, ठीक है आप सभी का आंसर। तो क्रिकेट बॉल हमारी सेपोटा की वैरायटी है। सेपोटा को हिंदी में क्या कहा जाता है? चीकू। तो ये क्वेश्चन लास्ट टाइम आपके एग्जाम में आया था कि क्रिकेट बॉल इन चारों में से किसकी वैरायटी है, तो इसका ऑप्शन आंसर इसका क्या आ जाएगा? इसका आंसर आ जाएगा ए। तो ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है आज का। हम फिर मिलेंगे, तो आप वीडियो को लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए, ठीक है। और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.